हेलो फ्रेंड्स मैं आप सबका अपने यूटूब चैनल प्रभा इंस्टिट्यूट एवन में स्वागत करती हूं आज मैं लेटर डी से स्टार्ट होने वाले कुछ इंपोर्टेंट वर्ड लेके आई हूं जो कि देखते हैं वह सारे इंपोर्टेंट वर्ड कौन से हैं और इसको आप स्पैलिंग के साथ इसको याद करने के कोश्चित करेंगा चलिए अपने वीडियो को हम शुरू करते हैं देखे पहला वोट क्या है डबल का मतलब होता है बिगोना या छड़कान चड़काना चड़काउ जिसको कहते है उसको Printost करे के इससे चीज को काफ ही उसको इलाबोरेट करें मतलब एक है अब आप यह next word दिखते है क्या है ठीकर नेक्स्ट वर्ड है Defte, Defte कमतलब होता है दिवाना या मंद बुद्धी इसका दिवाना का मतलब यह हो जाएगा जिसकी मंद बुद्धी होती है जो मतलब चंचल होता है क्या सकते हैं पागल रěक। बैल डिएसिक Κया है सिनॉनीम हो जाएगा सिली या इनॉसेंट मतलब जो हमस्ति होता है जो कम आशें द्रौग या ऽीन हरें जो पोलौ के चीजन को समझ नहीं पाते है तो उनको भी कहता है, इसका synonym हो जाएगा, डेफ्ट का synonym हो जाएगा, और अन्टॉनिम क्यों हो जाएगा, सेन, साउंड या सेंसिबल, सेंसिबल का मतलब होता है कि जो सेंसिबल चीजे होती है, इंसान उस चीज को समझ रहा है, और sound का मतलब उसकी बाते जो है, वो लोग आएगा से जो को जो बोलता है, इसका synonym हो जाएगा चोगा, सेंसिबल टेस्ट कर दो को समनों होटा तर एक जो लोग सेंसिबले या जो को समझ पनीCयाए पेखने काउन झाने मतलब जो चीज कäre जोह जा का नो चैनननी सेंस्टी आरप्स्ट का तरों है क्यों हमनों हो मतलब जहां पर लोग जाके कोई performance देते हैं या अपनी योग्यता उनको दिखाते हैं और या तो फिर कोई speech देते हैं तो उसको मंच बोलते हैं इसका synonym हो जागा podium, podium को मतलब यह होता है कि जो लकडी कानी बना होता है जिसके पीछे लोग खड़े होकर कि या तो poem तुनाते है या तो कोई mic लगी होती है तो उसको podium बोलते हैं पलपिट, stamp ये सारे सके synonym हो जागा और अन्टॉनिम इसका नहीं होता है इसके अन्टॉनिम नहीं होता है तो आप लोग मैंने अन्टॉनिम यहां पे नहीं लिखा है जागा तियास की केवल आप लोग बाड मेनिंग देख ले जगा डायस का केवल मेनिंग देख ले जगा कि पोडियम पर्पिट और स्टैम्प होता है ओके नेक्स्ट वार दिखे क्या है डली डली का मतलब होता है बिचरना या इटलाना something like play कोई चीज ऐसी मतलब खेलने वाली जो चीज होती है उसको वो सकते हैं लोग डेली इसका synonym देखे क्या हो जागा try, keras, or loiter और इसका antonym क्या हो जागा hesson, push, run ओके आईए देखते हैं next word क्या है next word है damage damage का मतलब होता है इसको देखे अपने गुसे को दिखाने के लिए जो चीज हम एक्सप्रेस करते हैं उसी एक्सप्रेस करते हैं वो emotion को damn रहते हैं मतलब उस emotion को damn रहते हैं और इसका synonym हो जाएगा blast, condemned, abuse abuse भी तो करते हैं abuse भी करना जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा damn हो जाएगा abuse करना अपने गुसे को express करना भी हो जाता है ठीक है अपने पर जाएगा acclaim, admire, or approve okay आएगे नेक्स वर्ड देखते हैं next वर्ड है damp damp का मतलब होता है something slightly wet मतलब जो चीज़ नमी भरी होता है मतलब होता है moisture मॉस्टर जैसे मिट्टी होता है मिट्टी मॉस्टर केंटें कर लेते हैं environment होता है तो वैसे डमर्ग कम अश्लाइट्टी बढ़जाते है तो वैसे यह लुँ अश्लाइट नहीं जो मेरा हो उसको पैसे उसका सकते हैं नैटी और एंटानिम के हो जग ऑक्वर्ड अन्वेरेटी ओके नेच्ट वर देखे क्या है नेक्स्ट वर्ड है डिकेड डिकेड का मतलब होता है रॉटन गरप्ट या अंसांड और वही इसका अन्टानिम हो जाएगा sound wholesome या fresh इसका मतलब होता है decade का मतलब देखे क्या होता है decade का मतलब होता है wrote and decomposed through the action of bacteria and fungi इसका मतलब यह है कि कोई decade का मतलब होता है जैसे कोई चीज़ decomposed हो जाती है किसके तुरू bacteria और fungus के तुरू अगर जमीन के अंदर है और वह कई सालों से पड़ी होता है तो क्या होता है वह सड जाती है किसके विजाती हो वह बैक्टेरियो और पंजाई के वज़े से घलती है उसी को भी बोलते है theo our video यह हमारा वीडियो जो है 10 ऐसे वर्ट है जो बहुत थे हमारे वीडियो आज कम्ट्रीट होता है नेक्स्ट वीडियो में हम ऐसे d से एसे d से इंपोर्टेंट लेगे आएंगे तो हमारे वीडियो को अगर पसंद आयो तो आगा थेंक यू